नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर वन रिजल्ट की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर आज ही के दिन ट्राइडेंट लिमिटेड का क्वार्टर वन का रिजल्ट आज ही है। अब रिजल्ट कैसा और आगे trading सेशन कैसा रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए, एवरीवन नोस का ट्राइडेंट किस काम का अंदर काम करती है। Trident Group की ट्राइडेंट लिमिटेड यानी कि जो टेक्सटाइल सेक्टर अंदर कंपनी काम करती है और इनका 80% से ऊपर जो business है वो यूएसए में चलता है। india के अंदर भी यार्न, कॉटन, केमिकल्स, एनर्जी, इनके अंदर होम टेक्सटाइल के अंदर कंपनी काम करती है बेसिकली। तो ज़्यादा इनका काम जो है ना होम टेक्सटाइल के अंदर है, यार्न कॉटन के अंदर भी है, केमिकल्स, एनर्जी इनके अंदर भी काम है, स्टेशनरी पेपर इनके अंदर भी है। बाकी जो, जो टेक्सटाइल की हम बात कर रहे हैं तो देखिए ज़्यादा, क्योंकि देखिए टेक्सटाइल की जो डिमांड इनकी जो है वो डिमांड बढ़ी है यूएसए के अंदर ज़्यादा, बट यूएसए के अंदर चलते इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी हो चलते, जैसे india की इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी हो गई और यूएसए की, उसके चलते इस कंपनी को थोड़ी अटकलें देखने को मिल रही है। देखिए ज़्यादा एक्सप्लेन तो करने की जरूरत तो है नहीं कंपनी किस माइंड का, बाकी कंपनी धीरे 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 करके अपने business को एक्सपेंड कर रही है। और आपने अब देखा होगा ट्राइडेंट के आपको आउटलुक देखने को मिल चुके होंगे, कई जगह पर पहले नहीं मिलता था, बट अब धीरे धीरे ट्राइडेंट के भी स्टोर्स देखने को मिल रहे हैं india के अंदर। ज़्यादातर छोटे छोटे शहरों तक भी पहुंचने ट्राइडेंट के स्टोर्स पहुंच रहे हैं डे बाई डे। तो हम बात करें क्वार्टर वन रिजल्ट की, तो देखिए उन्नीस नौ अगस्त 2022 आज के दिन क्वार्टर वन का रिजल्ट आया। तो रिजल्ट के अंदर कंपनी की तरफ से डिविडेंड डील दी गई है, देख सकते हैं आप। कंपनी ने 0.36 पैसे का रिटर्न दिया है फर्स्ट क्वार्टर का, यानी कि quarterly first interim dividend 36% यानी एक रुपये की फेस वैल्यू है कंपनी ने अभी 0.36 पैसे का डिविडेंड दिया है। तो ये अपडेट यहाँ पे देखने को मिली हमें क्वार्टर वन के रिजल्ट के अंदर। अब इसके अंदर कैसा इसकी अर्निंग्स है वो समझते हैं, तो इनकी अर्निंग्स लैक्स में है, इसको सिंप्लीफाई करके समझते हैं कैसा रहा इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट। तो देखिए मैंने स्कैनर की साइड ओपन कर रखी है, तो nse bse दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। तो देखिए इसका आज के डेट में मार्केट कैप है बीस हज़ार दो सौ छप्पन करोड़ रुपए का, stock पी चला इसका छब्बीस पॉइंट वन का, stock आर ओ सी इसका चल रहा है तेईस पॉइंट फोर परसेंट का, बुक वैल्यू इसके सात रुपये इक्यावन पैसे के, रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका तेईस पॉइंट फोर परसेंट का, डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है जीरो पॉइंट नाइन्टी वन परसेंट का, फेस वैल्यू इसका एक रुपये का। अब देखिए कंपनी क्या करे, एक्सपेंड क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने के लिए, और कंपनी की जो कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ है पाँच साल की वह उन्नीस पॉइंट नौ परसेंट की, और कंपनी ने अपना dividend healthy maintain pay pay out रखा है फोर्टी फाइव परसेंट के हिसाब से। अब हम बात करें जून क्वार्टर की, तो देखेंगे जून 2022 इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है एक हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ रुपए की, और ऑपरेशन प्रॉफिट निकलेगा दो सौ बासठ करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकलेगा एक सौ उनतीस करोड़ रुपए का, अर्निंग पर शेयर निकलेगा जीरो पॉइंट पच्चीस का। अब लास्ट ईयर लास्ट क्वार्टर से कंपेरिजन करते हैं मार्च 2022, तो लास्ट क्वार्टर से लास्ट क्वार्टर सेल थी एक हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़, वो घट के हुई है एक हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ की हुई है। ऑपरेशन प्रॉफिट तीन सौ अड़तीस करोड़ से घट के दो सौ बासठ करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी एक सौ इक्यासी करोड़ से घट के सीधा एक सौ उनतीस करोड़ हुआ है, और सॉरी नेट प्रॉफिट एक सौ इक्यासी करोड़ से घट के सीधा एक सौ उनतीस करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर जीरो पॉइंट छत्तीस से घट के जीरो पॉइंट पच्चीस हुआ। तो देखिए डिफरेंशियल देखने को मिला हमें, चाहे सेल में ले लीजिए, चाहे operation profit, net profit, earning per share, ये क्वार्टर क्वार्टर में अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला हमारे को। अब ये रे कंपेरिजन करते हैं जून दो हज़ार इक्कीस, तो लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार चार सौ बयासी करोड़, वो बढ़ के हुई है एक हज़ार छः सौ अस्सी करोड़। ऑपरेशन प्रॉफिट तीन सौ चौरासी था, वो बढ़ घट के हुआ है दो सौ बासठ करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट 235 से घट के सीधा एक सौ उनतीस हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी जीरो पॉइंट छियालीस से घट के जीरो पॉइंट पच्चीस हुआ। देखिए सेल में तो ज़्यादा देखने को मिला है year year but operation profit, net profit, earning per share, इनमें अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला, चाहे वो ईयर ईयर वाई की बात करें चाहे हम क्वार्टर क्वार्टर वाई की। देखिए रिजल्ट तो ख़राब है, क्योंकि देखिए एक टाइम था जब इसके रिजल्ट भी अच्छे आते, जिसके इसके जो टेक्सटाइल की डिमांड थी वो यूएसए में बढ़ रही थी, और रिजल्ट के जब अनुमान अच्छा आने लगे थे रिजल्ट के बाद से शेयर ने अच्छी खासी तेज़ी भी दिखाई और इसमें हमने 50 तक के लेवल भी दिए थे। तो देखिए इसके अंदर अब गिरावट का सिलसिला चल रहा है काफ़ी टाइम से, ट्राइडेंट का शेयर 40 के नीचे ही ट्रेड कर रहा है और काफ़ी लोग इसमें अनुमान लगा रहे हैं कि काफ़ी तेज़ी होगी, बट देखिए न्यूज़ पे व्यूज़ करना होता है, बाकी जिस तरह से इनके प्रोडक्ट की डिमांड नहीं बढ़ रही है और जिस तरह से आप देखते हैं सेल में डाउनफॉल देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर वाई और ईयर वाई, तो ईयर वाई सेल में बड़ा देखने को मिला, operation profit, net profit, earning per share, इनमें डाउनफॉल देखने को मिला है। देखिए रिजल्ट तो खराब है, रिजल्ट में कमी देखने को मिल चुकी है हमारे को, रिजल्ट खराब है। अब इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं जून 2022, तो लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग बहत्तर पॉइंट चौरानवे तो सेम है, और देखेंगे एफ I S की होल्डिंग तेरह तीन पॉइंट तेरह थी, वो बढ़ के तेरह तीन पॉइंट सत्रह हो चुकी है, और डी एस ने भी देखिए जीरो पॉइंट जीरो वन से बढ़ा के जीरो पॉइंट जीरो फाइव कर चुकी है, और अदर की होल्डिंग सेम है। देखिए इस क्वार्टर में क्या होगा, प्रमोटर की होल्डिंग तो सेम है, एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ा बढ़ाई है सात हज़ार, डी एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, पॉजिटिव टेरिटरी देखने को मिल रहा है इस क्वार्टर में। ये बाकी रिजल्ट तो खराब है, देखिए अनुमान के अकॉर्डिंग खराब है, तो इसमें गिरावट का सिलसिला कल के दिन भी देखने को मिलेगा। अब देखते हैं कि रिजल्ट आने से पहले कल के दिन कैसा था इसका trading वो समझते हैं। देखिए ट्राइडेंट का कल के दिन ये जीरो पॉइंट एटी सेवन परसेंट की तेज गिरावट ला के बंद हुआ। ओपन होता चालीस रुपये साठ पैसे पे, हाई मारा इसने चालीस रुपये पचासी पैसे का, लो मारा इसने उनतालीस रुपये साठ पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका सत्तर रुपये पैंतीस पैसे का, फिफ्टी टू इसका उन्नीस रुपये का। पाँच दिन के अंदर जीरो पॉइंट निन्यानवे परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर तीन परसेंट चला है ओनली, सिक्स मंथ के अंदर ये बत्तीस परसेंट गिर चुका है। मैंने आपको बताया ना काफ़ी टाइम से शेयर एक ही लेवल के अंदर ट्रेड कर रहा है, चालीस के आसपास ज़्यादा, फिर वहाँ से रिबाउंड होकर गिर जाता है, तीस पैंतीस के बीच में फंसा हुआ है। और देख सकते हैं छः महीने के अंदर इसने अभी तक बत्तीस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। ईयर टू डेट के अंदर ये पच्चीस परसेंट गिर चुका है, यानी गिरावट का सिलसिला इसमें अच्छा खासा देखने को मिल रहा है।
अब देखिए इसके अंदर करना क्या आपको, देखिए रिजल्ट तो ख़राब है और काफ़ी टाइम से शेयर एक चालीस पैंतालीस के ऊपर बिल्कुल जाने की कोशिश नहीं कर रहा, वहाँ से रिबाउंड होकर फिर से गिर जाता है। और देखिए अब भी इसके अंदर गिरावट के सिलसिले देखने को, क्योंकि शेयर का जो पैटर्न है यानी चार्ट पर जो पैटर्न दिख रहा है वो अपने hundred days two hundred one fifty M A के नीचे ट्रेड कर रहा है। अभी ट्वेंटी वन डेज के एम ए के नीचे भी जाने को तैयार है। आर एस आई भी डाउनफॉल की तरफ ट्रेड कर रही है, फिफ्टी फिफ्टी के नीचे जाएगी तो इसमें और गिरावट होगी। तो देखिए यहाँ पे डेली चार्ट मैंने ओपन कर रखा है, तो यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है हमारे को 35 के आसपास, और मुझे नहीं लगता है 35 से पहले रिबाउंड होगा, क्योंकि 35 पे आएगा जब यहाँ से रिबाउंड हो सकता है, सपोर्ट मिल सकती है, बट कल के दिन इसमें गिरावट होगी। अभी इसे अवॉइड करिए, बिल्कुल भी इसमें इन्वेस्ट नहीं करना है, और इसे बिल्कुल भी अपने पोर्टफोलियो में अगर आपके पास है छोटा मोटा लॉस हो तो निकल जाइए, क्योंकि अब जब तक इसमें अच्छी न्यूज़ देखने को नहीं मिलेगी, जब तक इसके business का आउटकम निकल के नहीं, इसका बड़ा ऑर्डर कुछ नहीं मिलता, तो जब तक इसमें तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी तो इसमें गिरावट के सिलसिले आपको देखने को मिलेंगे। अभी तो आपको इन्वेस्ट नहीं करना, बिल्कुल भी इसमें से निकल जाइए, क्योंकि इसमें अगर ये 35 का लेवल भी थोड़ा सा इसके अंदर आपको जल्दी 30 तक के लेवल देखने को मिलेंगे, फिर आपसे वहाँ से रिबाउंड करके फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। बाकी आपको यहाँ से अभी निकलना है बिल्कुल, क्योंकि 30 का लेवल भी ब्रेक होता है, 25 के लेवल इसमें देखने को मिलेंगे, बट मुझे लगता है 30-35 के बीच में से बाकी फिर से रिबाउंड करेगा, वहाँ से फिर से तेजी का दमखम देखने को मिलेगा। बट अभी के लिए ऐसा वो अवॉइड करिए और छोटा मोटा लॉस हो तो निकल जाइए। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.